उत्तप्रदेश के हात्रस में जहां एक सत्संग कारिक्रम में आए कम से कम सो से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गवादी है उस घटना स्थल पर इस वक्त हम मौझूद है और इस वीडियो में हम आपको वो चार कारण बताएंगे जुसकी वजह से ये भगदर मची और जु पहले आप घटना स्थल को जड़ा ध्यान से देख लीजें सबसे पहले आप मेरे पीछे का ये मंज़र देखिए क्या इस जगहा को देखकर आपको लगता है कि यहां कोई भी किसी वी तरह का कारिक्रम आयूजित कि या जा सकता है और वो भी तब आपको पता हो कि इस कारि प्रस्ता देखेंगे तो भी ढलान के साथ है बारिश पड़ी थोड़ी सी तो यहां पर कीचड हो गई है यहां पर पानी जमा हो गया है दोर भी अगर आप देख पा रहे हैं यहां से आगे जाना अलाउड नहीं है तो वहां पर सब जगा पर पानी भरा हुआ है और आप कारण है जिनकी वजह से बताया जा रहा है कि यह भगदर मची और इतने लोगों की जान गई सबसे पहला कारण है यहां की व्यवस्था जब हमने यहां के स्थानिय लोगों से बातचीत की तो उन्होंने बताया कि यहां पर जो बेसिक एमिनिटीज होनी चाहिए थी इतने बड़े इवेंट के लिए इतने बड़े कारिक्रम के लिए वो नहीं थी यहां पर एक अंबिलेंस तक मौझूद नहीं थी यहां पर कोई फायर ब्रिगेट की काड़ी मौझूद नहीं थी यहां पर वो तमाम सुलधाओं की कमी थी जो किसी भी एक इस तरह के इवेंट में हुनी चाहिए चले 2-3,5 लोग का नुमान नहीं था लेकिन 80,000 लोग तो थे लेकिन उनको कैसे डील किया जाए उनके साथ या भीड में अगर वो तब दील हो जाते हैं तो उनको कैसे समाला जाए उसके कोई त्यारी नहीं थी तो यानि कि सबसे पहली गल्ती थी व्यवस्था आपको यही नहीं मालूम था कि कितने लोग आने वाले हैं और जब इतने लोग आ गए तो प्रशासन से भी नहीं समाली गई दूसरी गल्ती थी यहां के जो आयोजक्त है कारकरम की उनकी उन्होंने जो इन्फरमेशन थी वो सही नहीं दी जब हमने और यहां के लोगों से बातचीत की तो उन्होंने हमें यह बताया कि जो इहां के हेल्प करने वाले लोग थे कारकरम आयोजित करने वाले लोग थे वो सब भी इस हादसे में शिकार हुए हैं वो सब लोग भी इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा सके कि यहां पर इतनी भीड मचेगी या ऐसा तो जब इतनी भीड उमड गई तो लोगों में भगदर मची और जल्दी से जल्द बाहर निकलने के चकर में लोगों ने एक दूसरे को रौनना शुरू कर दिया लोग एक दूसरे के ऊपर से निकलना शुरू गए और इस बात का ख्याल नहीं रखा कि नीचे क्या लोग है कौन लोग है या वो किसी को रौनते वे गुजर जा रहे हैं इस बात का ख्याल नहीं रखा अब बात करेंगे हम चोथे कारण की जुसमें छोटे छोटे कई सारे कारण है और जो एक्चल वज़ा है लोगों के मरने की एक और लोकेशन में आपको दिखाती हूँ आपको पड़े कारण की गवाई दे रहा है यह मंजर आप देख सकते हैं यह जगा ना तो कोई मैदान है और ना ही यहां पर सत्संग हो रहा था लेकिन क्यूंकि वह पूरा मैदान भढ़ चुका था इसलिए लोगों ने बाबा के दर्शन के लिए यहां पर इकटा होना शुरू क कारण इसलिए बाबा को बता रहे हैं क्योंकि वो कह रहे हैं कि बाबा ने अपनी गाड़ी को जान बूच कर उस रास्ते से यहां तक घुमाया और लोगों के मन में यह भावना थी कि जहां से बाबा गुजरते हैं वो मिट्टी पवित्र हो जाती है उसको हम ले जाए अप को शिष्की तो वो उठ नहीं पाए और क्योंकि सभी लोग इस तरह से बाबा की मिट्टी लेना चाहते थे उनके पैरों की धूल उनकी गाड़ी जहां से गुजरी उसको लेना चाहते थे इसलिए पीचे वाले लोग भी तेजी से दोड़े और इसी की वज़े से आगे वा की वज़े से लोग परिशान थे यहां पर जो बाबा की गाड़ी निकली और उसमें से मिटी उठाने के लिए लोग निकले इस किर्चड में वो लोग दब गए यह कारण था और जहां प्रशासन को आक्टिव होना चाहिए था वहां कोई आक्शन तुरत नहीं लिया गया नहीं पहले से कोई प्रबंदन किये गए यह एक तीसरा कारण था और चौधा कारण हमने आपको बताया यहां पर लोगों की गिनिती जितने आकी गई थी उससे बहुत जादा संख्या में लोग यहां पर इखटा हो गए तो यह मोटे मोटे चार कारण है जो इस हादसे को बड़े होने की वजह बताय जा रहे हैं है फिलहाल घटना सल पर आज़ा मौजूद है और हम हॉस्पिटल भी गए वहां से भी हमने लोगों से बातचीत की एबीपी लाइफ की कवरिज लगतार इस पर जारी है जो कुछ इंफरमेशन हम तक हमें मिल रही थी वह अब तक प झाल झाल